नमस्कार फ्रेंड्स, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल technical Chauhan में। तो एक बार फिर से मैं आपके लिए मौसम खबर लेके आ गई हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो के एंड तक बने रहिए और हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके फ्रेंड्स ऑल पे सेलेक्ट कर देना, क्योंकि मैं डेली मौसम अपडेट आपके लिए लेके आता रहता हूँ। चलो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आप जब बारिश कहाँ कहाँ पे हुई। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने सुबह मॉर्निंग को बताया था, उसके अनुसार आज बारिश बाड़मेर, जैसलमेर और नागौर और अजमेर के क्षेत्र में आज अच्छी और कई भारी तो कई मध्यम गति की बारिश हुई है। सबसे पहले बाड़मेर के कुछ तहसीलों में बहुत अच्छी बारिश हुई है। नागौर में लगातार तीन दिन से बारिश हो रही है और अजमेर में भी अच्छी बारिश हो रही है और जोधपुर के भी कुछ गाँवों में अच्छी बारिश हुई है। और साथ में फ्रेंड्स, अपने इधर जयपुर में बात की तो जयपुर में भी दो तीन दिन से लगातार बारिश हो रही है और आने वाले अठारह से उन्नीस तारीख को और भी भयंकर बारिश हो सकती है। चलो फ्रेंड्स, आज रात के मौसम की बात करते हैं। आज रात के मौसम की बात की जाए तो अभी आपको वैसे कि मैंने मॉर्निंग को बताया था, एक सर्कुलेशन बना हुआ है जो पाली, राजसमंद, सिरोही, जालोर, बाड़मेर, जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर, नागौर, चूरू, श्री गंगानगर, हनुमानगढ़ तक ये फैला हुआ है। तो यहाँ पे आज बारिश की बात की जाए, सबसे ज़्यादा बारिश आज जालोर, सिरोही, पाली, राजसमंद, जोधपुर, बाड़मेर के जिलों में आज भयंकर बारिश हो सकती है, क्योंकि इस सर्कल आज पूरी तरीके से फैल चुका है। अब बात करते हैं उस एक सर्कल इस, इसी तरफ पूर्वी राजस्थान की तरफ भी बना हुआ है, जैसे कि पूर्वी राजस्थान में जयपुर, दौसा, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, सीकर, नागौर, झुंझुनू, अजमेर, भीलवाड़ा, बूंदी तक के जिलों में भी एक सर्कुलेशन बना हुआ है। तो यहाँ पर भी आज रात को भयंकर व भारी बारिश की संभावना है। अब बात करते हैं मध्यम बारिश और निम्न बारिश की बात कहाँ पे होने वाली है। आज निम्न बारिश की बात की जाए तो झालावाड़, कोटा, बारा, बूंदी, सवाई माधोपुर, टोंक, झुंझुनू, चूरू और नागौर के जो उत्तरी भाग है वहाँ पे आज हल्की और कम बारिश हो सकती है। फिर बात की जाए अपने दक्षिणी राजस्थान में तो दक्षिणी राजस्थान में बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़ के क्षेत्रों में आज हल्की बारिश हो सकती है, लेकिन उसके जस्ट ऊपर उदयपुर, सिरोही, चित्तौड़गढ़ में आज भयंकर बारिश हो सकती है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को अभी लाइक कीजिए और हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं अपने वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।